दोस्तों, आप लोगों का हमारे चैनल पे हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आज हमने इंट्राडे में किस तरीके से ट्रेड करके एक अच्छा मुनाफा कमाया, साथ में कल के लिए हमारी स्ट्रेटजी क्या रहेगी, Nifty हो, Bank Nifty या फिर कुछ स्टॉक में। तो सबसे पहले बात करना चाहेंगे Nifty के बारे में। देखिए आज क्या हुआ था दोस्तों, यहाँ पे हमने आपको एक लेवल दिया था कि मार्केट क्या ये आपका डिस्टेंस जोन है और यहाँ पे ये आपका सपोर्ट था, मीन्स कि 17,800, ठीक है, ये आपका सपोर्ट एरिया है और आपका जो 17,870 से 17,880, 890 कह लो, ये आपका रेजिस्टेंस एरिया था। एग्जैक्टली मार्केट मॉर्निंग में क्या हुआ आप देखेंगे तो एक फ्लैट ओपनिंग हुई और ऊपर गया रेजिस्टेंस के पास में, सस्टेन नहीं किया, ब्रेकआउट नहीं किया और यहाँ से ये वापस से नीचे आया और इस लेवल को ब्रेक किया और फिर एक आपको क्या किया, नीचे डाउन साइड ये फॉलिंग दिखाया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ एग्जैक्टली आप देख सकते हैं जो आपका फाइव मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखो मार्केट ऊपर ले गया, ये ऊपर हुआ तो ऊपर ले गया, बट यहाँ पे सस्टेन नहीं किया और यहीं से एक रिवर्सल हमें देखने को मिला और मार्केट ने क्या किया, जो लो लगाया देख सकते हैं 17,720। इसमें आप चाहे मतलब इसमें आप ट्रेड कैसे कर सकते थे, तो दोस्तों इसमें जो ट्रेड करना था आपको 15 मिनट टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग, यहाँ पे जो आपको बता रखे हैं दोस्तों, आपको बता रखे हैं ना कि 15 मिनट टाइम फ्रेम स्ट्रेटजी कैसे यूज करना है। यदि आपका मार्केट यहाँ पे क्या था, रेजिस्टेंस पास में था, तो यदि इस कैंडल का लो ब्रेक होता देन आप डायरेक्ट यहाँ पे शॉर्ट सेल का पोजीशन बना सकते थे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे सेल करके मुनाफा कमाया और लास्ट में दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे एक बार रिकवरी दिया था, बट ये क्या हुआ, ये फिर से वापस नीचे आ गया और यहाँ पे लास्ट में थोड़ी सी रिकवरी दी, तो यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट ने बाय करके मुनाफा कमाया। अब यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे कि थोड़ा सा चलिए मंथली टाइम फ्रेम पे, और यहाँ पे अगेन आप देख सकते हैं कि मार्केट आपका क्या है, Bullish Engulfing पैटर्न है, साथ में डबल टॉप भी है। मीन्स कि आप देख सकते हैं क्या है, बिल्कुल चार्ट के टॉप पे एक डबल टॉप पैटर्न बना है और यहाँ पे एक candlestick पैटर्न भी है जिसको कहते हैं Bullish Engulfing पैटर्न। मीन्स कि चार्ट के बिल्कुल टॉप पे यदि आपको कभी भी ये पैटर्न दिखे, first candle bullish, second candle bearish, ठीक है, और ये क्या करता है, इसके बॉडी को इंगल्फ करेगा और थर्ड कैंडल बियरिश। तो जब भी दोस्तों ऐसा पैटर्न दिखेगा तो आपको यहाँ पे समझ जाना है कि यहाँ से एक डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है, मीन्स कि आपको शॉर्ट सेल का ट्रेड यहाँ पे लेना होता है। एग्जैक्टली इसमें यही हुआ है। और साथ में आपका क्या है यहाँ पे दोस्तों, ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे क्या है, डाइवर्जन भी निगेटिव है। अब आपको यहाँ पे ये कहना चाह रहे हैं कि यहाँ पे हमने बताया था कि आपको सेल साइड में ट्रेड लेना है, कब लेना है, जब ये 17,000 मतलब यहाँ पे सॉरी यहाँ पे 18,000 से 17,900 से हमने बताया था कि 18,100 तक जाएगा, तो आप इस बीच में कहीं पे भी पोजिशनल ट्रेड बना सकते हैं, क्योंकि हमने आपको 50% रिट्रेसमेंट वैल्यू बताया था, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, ये ऊपर गया, ऊपर गया, बट इसने जो हाई लगाया 17,971 का, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों क्या किया इसने, इस कैंडल का आप हाई देखेंगे तो सत्रह सॉरी सत्रह हजार नौ सौ पंद्रह, ये ये कैंडल की हाई, ये 17,915, बट ये इसके इसको क्रॉस नहीं किया, 900 क्रॉस नहीं किया, ठीक है। मीन्स कि ये 35% के आसपास रिट्रेस हुआ। अभी भी आप क्या है, जो आप यहाँ पे यदि सेल करते हैं फिर भी अभी भी इससे प्राइस ऊपर है, ठीक है। तो ये पूरा रिट्रेस नहीं किया, बट दोस्तों ये 915 का हाई लगा दिया। अब यहाँ पर हम ये समझाना चाह रहे हैं आप लोग से कि आपका market overall sell on rise है, ठीक है। क्या है आपका market overall sell on rise है। आपको करना क्या है, जब जब मार्केट रेजिस्टेंस के पास में जाएगा आप बेच सकते हैं, या पोजिशनल भी किन्हीं को करना हो, देखो जो थोड़ा सा रिस्क लेना चाह सक मतलब चाह रहे हैं थोड़ा सा रिस्क ले ले, ठीक है। ऐसे तो थोड़ा सा ऊपर सेल करना था, बट यहाँ से भी आप चाहे तो जैसे आपको सत्रह हजार आठ सौ, ठीक है, सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड या एट फिफ्टी मिले तो थोड़ा सा यहाँ पे आप सौ दो सौ पॉइंट ज्यादा आपका होगा एसएल, आप यहाँ पे भी सेल साइड का पोजिशन बना सकते हैं पोजिशनल, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों कल की बात करेंगे तो कल के लिए क्या करना है, आप देख सकते हैं जो आपका रेजिस्टेंस एरिया था, ठीक है, वो थोड़ा शिफ्ट हो गया डाउन साइड में। पहले क्या था 17,870, अब आपका हो गया 17,820, ठीक है, 820, 17,800 से 820 ये आपका रेजिस्टेंस एरिया हो गया। अभी आप देख सकते हैं जो आपका है 17,760, 64 के पास में, ठीक है। तो अब क्या होगा यहाँ पे, ये आपका हो गया, यहाँ पे ये मिड वैल्यू हो गया और डाउन साइड दोस्तों 17,700 आपका सपोर्ट हो गया और ऊपर में रेजिस्टेंस आपका 17,800 से 820, ठीक है, ये आपका रेजिस्टेंस एरिया हो गया। मींस कि 17,800 से 17,820 अपसाइड में आपका रेजिस्टेंस हो गया, ये आपका सपोर्ट हो गया, ठीक है। अब मार्केट कल की बात करेंगे, यदि आपकी फ्लैट ओपनिंग होती है इसी के आसपास में तो आपको ये देखना है क्या इसको क्रॉस करता है या नहीं करता। यदि ऊपर गया, इसको क्रॉस कर गया, फिर तो आपको 850 से 970 जा सकता है, फिर आप बाई साइड का ट्रेड लेंगे। और यदि आपका मार्केट ओपन हुआ और आज यहाँ पर टच किया और यहीं से बैक होता है, देन आप शॉर्ट सेल का ट्रेड भी बना सकते हैं, ठीक है। या फिर मार्केट फ्लैट ओपन होता है और नीचे आने के बाद यदि इस कैंडल को ब्रेक कर देता है और 15 मिनट का कैंडल भी दोस्तों यदि यहाँ पे क्या करेगा, ब्रेक कर देगा, देन आप एक सेल साइड में ट्रेड बना सकते हैं। या फिर मार्केट एक गैप ओपन होगा, ओपन है सेम रहेगा रेजिस्टेंस पास में, एट दैट टाइम भी आप शॉर्ट सेल का ट्रेड बना सकते हैं। तो करना क्या है, सपोर्ट के पास में आपको क्या करना है, यदि ये सपोर्ट के पास में आए और यहाँ से रिवर्स हो गया तो आपको सपोर्ट के पास में बाई करना है। मीन्स कि आपको क्या करना है, सत्तर हजार सात सौ से सात सौ बीस के आसपास मिलेगा तो यहाँ पे आप बाई करेंगे और ऊपर में यदि यहाँ पे मिलेगा और रिवर्सल को देगा तो आप सेल करके चल सकते हैं, ठीक है। दोस्तों हमने क्लियरली आपको बताया कि आपको देखो तीन लेवल हमने बताया कि डाउन साइड में 17,700 ये आपका सपोर्ट हो गया, अपसाइड में यहाँ पे 17,800 से 17,820 30 आप कह लो ये आपका डिस्टेंस हो गया और ये अभी आपका 17,764 आपका ये वैल्यू दिख रहा है, ठीक है। तो अब क्या हो सकता है, या तो यहाँ पे मार्केट फ्लैट ऊपर होगा, ऐसे ऊपर जा सकता है, या फिर नीचे आ सकता है, नीचे आएगा और यदि लो को ब्रेक नहीं करेगा, एक रिवर्सल देगा, देन आप यहाँ से बाय साइड का ट्रेड ले सकते हैं और ऊपर में पचास साठ पॉइंट आप टारगेट लेकर के चल सकते हैं, ठीक है, बुक कर लेंगे।
या फिर मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, मार्केट थोड़ा सा ऊपर गया यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ से रिवर्सल दिया, देन आप सेल साइड का ट्रेड बनाएंगे। या फिर मार्केट गैप अप ओपन हुआ, ठीक है, मार्केट गैप ओपन हुआ, रेजिस्टेंस पास में ओपन ऐसे रहा, देन आप सेल साइड का ट्रेड बना सकते हैं। या फिर मार्केट यहाँ ओपन हुआ, इसको क्रॉस करके ऊपर चला गया, तो फिर यहाँ पे बाय साइड का ट्रेड आपको बनाना है। या फिर नीचे गैप डाउन हुआ सपोर्ट के पास में, तो दोस्तों यहाँ पे रिवर्सल देगा तो बाय साइड का भी ट्रेड बना सकते हैं आप। तो जो भी होगा अगेन आपको अपडेट कर देंगे। फिलहाल हमने ये लेवल आपको बता दिया कि आपको कैसे ट्रेड करना है। Overall market sell on rise आपका है। अब बात कर देते हैं यहाँ पे Bank Nifty के बारे में। देखिए Bank Nifty में थोड़ा सा मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट दिखाएंगे। यहाँ पे क्या हुआ था कि आपका यहाँ पे इवनिंग स्टार पैटर्न, ठीक है, बजट के दिन Nifty में मार्केट ने, Nifty में क्या हुआ था कि आपका मंथली टाइम फ्रेम का एग्जीक्यूशन हो चुका था, लेकिन इसमें 100 पॉइंट से रह गया था, नहीं हुआ था, ठीक है। बट इसका जो रिट्रेसमेंट वैल्यू था वो था दोस्तों 41,700 एग्जैक्टली जब आप देखेंगे तो आपका मार्केट यहाँ पे फोरेक्स के चार्ट पे देखो, यहाँ पे दोस्तों इसने 41,000, यहाँ देखिएगा 789 का हाई लगा चुका है और यहाँ पे साथ में एक इवनिंग स्टार पैटर्न भी इसने फॉर्म कर दिया है, ठीक है। तो आपका Bank Nifty ओवरऑल दोस्तों ये भी सेल ऑन राइज है, मींस कि आपको जब जब रेजिस्टेंस पास मिलेगा तो आप इसको सेल करके चल सकते हैं, ठीक है। देखिए इंट्राडे में बाई सेल दोनों करो ना, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। यदि सपोर्ट के पास में आया कोई Morning Star पैटर्न फॉर्म किया तो आप वहां पे बाई करके चलो ना, कोई पोजिशनल बाई नहीं करना आपको। आपको अभी Nifty हो चाहे Bank Nifty हो, पोजिशनल बाई नहीं करना है आपको, ठीक है। आपको इंट्राडे में बाई सेल करके चलना है, ठीक है। आप सेल साइड का ले सकते हो बट बाई का पोजिशनली होल्ड मत कीजिएगा। अब यहाँ पे क्या है, ये दोस्तों पैटर्न भी बनाया, एग्जीक्यूशन भी हुआ था, फिर ऊपर देखो गया भी, ठीक है, फिर ये नीचे आ रहा है। अब इसमें आपको क्या करना है, इसमें भी जो रेजिस्टेंस था लेवल था वो थोड़ा शिफ्ट हो गया, ठीक है। आज ही मॉर्निंग में क्या हुआ था आप देख सकते हैं, मार्केट ऊपर गया, रेजिस्टेंस के पास में गया, सस्टेन नहीं किया, फिर वापस नीचे आ गया, ठीक है। आप देखो यहाँ पे 41,657 और वहां से नीचे आ गया। अब क्या हुआ दोस्तों, जो आपका जो आपका ये था, जो रेजिस्टेंस था ना वो शिफ्ट हो गया स्लोली। जो 41,500 लेवल था ना ये बन गया आपका रेजिस्टेंस, ठीक है। 41,450 से 41,500 ये आपका रेजिस्टेंस बन गया। और डाउन साइड में जो सपोर्ट है 41,250 से 41,300 ये आपका रेंज हो गया। अब देखो मार्केट ओपन कहाँ होता है, ठीक है। यदि कल कल क्या होगा, यदि इसको सस्टेन करेगा, जैसे मार्केट यहीं पे ना 260 पे क्लोजिंग दिया है तो इसके सपोर्ट के पास में, तो यदि यहाँ पे ये सस्टेन किया और मार्केट एक मॉर्निंग टाइम एक बुलिश पैटर्न फॉर्म किया कोई 15 मिनट टाइम फ्रेम पे, तो आप इसको बाय करके चल सकते हैं। अप साइड में आपको क्या करना है, 100-150 पॉइंट लेकर के प्रॉफिट बुक कर लेना है। देखना ये है कि क्या मार्केट इसके ऊपर जा रहा है कि नीचे जा रहा है। यदि सस्टेन ऊपर जाएगा तो आप फ्रेश आप समझ जाना बाय ऑन डिप है, ठीक है। या फिर क्या हो सकता है, मार्केट एक गैप ओपन कर सकता है, यहाँ पर रेजिस्टेंस पास में ओपन है सेम रहेगा, देन आप शॉर्ट सेल का ट्रेड बना सकते हैं, ठीक है।
या फिर दोस्तों क्या होगा, यहाँ पे यही होगा ना। तो देखो मार्केट में क्या होता है, क्या सपोर्ट पास ओपन सस्टेन करता है या इसको ब्रेक करता है। यदि ब्रेक किया देने अच्छे से आपको फॉलिंग देखने को मिलेगा। तो ये भी देखना है कि मार्केट ओपन हो रहा है, इसको सस्टेन कर रहा है कि नहीं कर रहा है। करेगा तो बाय करना है, नहीं करेगा तो यहाँ पे शॉर्ट सेल का ट्रेड भी आप बना सकते हैं। तो हमने यहाँ पे बहुत अच्छे से आपको बता दिया, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं कुछ स्टॉक के बारे में जिसमें आप कल ट्रेड बना सकते हो। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे ब्रिटानिया के बारे में। आखिर क्यों? क्योंकि ब्रिटानिया में यहाँ पे डेली में अगेन इसने एक पैटर्न फॉर्म कर दिया जिसको कहते हैं डार्क क्लाउड कवर पैटर्न। क्या दोस्तों ये यह डार्क क्लाउड कवर पैटर्न आप देख सकते हैं। हमने आज आपको दो बार, हमने दोस्तों दो बार इसको शॉर्ट करवाया। क्यों? बिकॉज ये क्या हुआ था ना, अकॉर्डिंग टू यहाँ पे देखिएगा ये ऊपर ओपन हुआ था, यहाँ पे गया था, ठीक है, रिट्रेसमेंट वैल्यू पे गया था। तो हमने एक बार थर्टी मिनट के अकॉर्डिंग करवाया, फिर जैसे फोर पे एग्जीक्यूट हुआ फिर ये गया था ऊपर, ठीक है। तो हमने दो बार सेल करवाया। अभी भी इसका टारगेट नहीं दिया है क्योंकि इसके अकॉर्डिंग इसका जो टारगेट है फोर के अकॉर्डिंग वो है आपका फोर्टी फाइव फिफ्टी, ठीक है। और दोस्तों इसने क्या किया, अगेन इसने डेली टाइम फ्रेम पे एग्जीक्यूट कर दिया, मतलब सॉरी यहाँ पैटर्न फॉर्म किया, इसको कहते हैं डार्क क्लाउड कवर पैटर्न। समझिएगा डार्क क्लाउड कवर पैटर्न क्या होता है। तो यहाँ पे फर्स्ट कैंडल एक प्रॉपर आपका क्या होगा, एक अप ट्रेंड होगा, इसका फर्स्ट कैंडल आपका बुलिश होगा, इसके बाद सेकंड कैंडल नेक्स्ट कैंडल ये मस्ट बी बियरिश, और ये इसके बॉडी को थोड़ा सा बॉडी बड़ी बन गई दोस्तों, इसके बॉडी को ना ओनली 50 टू 70 परसेंट ये कवर करता है, 50 टू 70 परसेंट। और नेक्स्ट कैंडल बियरिश हो, आपको यहाँ पे समझ जाना है कि यहाँ से ट्रेंड चेंज होने वाला है, तो आपको शॉर्ट सेल का ट्रेड बनाना है, ठीक है। एग्जैक्टली इसमें वही हुआ है। तो यदि कल एक कैंडल ब्रेक कर देगा, ऐसे फोरेस्ट पे एग्जीक्यूशन हो चुका है, तो आप सेल साइड का ट्रेड बना सकते हैं, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू दिस इसका जो टारगेट है वो है फोर्टी फाइव हंड्रेड का। तो हो सकता है कल अगेन ये आपको एक बार दोस्तों फिर से फोर्टी सिक्स ट्वेंटी से फोर्टी सिक्स थर्टी मिले, या फिर ओपन है सेम मिले, देन डायरेक्ट आप इसमें शॉर्ट सेल का ट्रेड बना सकते हैं। तो आज इसमें दो ट्रेड हो चुका है, कल भी आप इसको रात पे रख सकते हैं। इसके बाद बात करेंगे स्टॉक के बारे में जिसमें आज दस परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिली है, वो है नौकरी। हमने दोस्तों इसमें इंट्राडे भी किया और बहुत अच्छा पैसा बना। यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले जब देखो एक चीज समझ समझो आप लोग, ठीक है, जैसे मार्केट ये जैसे ये नौकरी गिर रहा था मॉर्निंग में, मॉर्निंग मार्केट मतलब नौकरी गिर रहा था। अब सोचो जो रिटेलर होंगे वो क्या करेंगे, जैसे छोटा थोड़ा सा गिरा यहाँ बाई करेंगे, थोड़ा गिरेगा बाई करेंगे, गिरेगा बाई करेंगे, उनको लगेगा कि इतना नीचे गिर गया, बाई करो बाई करो बाई करो। बट दोस्तों यहाँ पे एक्चुअल में क्या सेलिंग प्रेशर था, ऑपरेटर यहाँ पे सेल कर रहा था। बट हमने क्या किया, जब इसने पिक्चर परफेक्ट यहाँ पे पैटर्न फॉर्म किया, जैसे ही हमने दोस्तों यहाँ पे बाई किया, ठीक है, हमने यहाँ पे बाई किया और फिर बाई करके बहुत अच्छा मुनाफा इसमें कमाया। अभी भी आप देख सकते हैं इसने आवरली टाइम फ्रेम पे पैटर्न फॉर्म किया है, इसको कहते हैं बुलिश हरामी पैटर्न। क्या कहते हैं? बुलिश हरामी पैटर्न। यहाँ पे देख सकते हैं आप हाई भी ब्रेक हो चुका है, पिक्चर परफेक्ट एक डाउन ट्रेंड आया है यहाँ पे, ठीक है, ये दोस्तों देखो डाउन ट्रेंड आया है और यहाँ पे बना है bullish harami pattern. According to this execution हो चुका है और इसको जाना कहाँ पे है, थर्टी फाइव फिफ्टी, पैंतीस सौ पचास रुपए इसको जाना है। तो यदि कल ये आपको यहाँ पे बता दे रहे हैं दोस्तों, यदि कल अगेन ये आपको कहाँ मिलेगा, एक बार ये आपको यहाँ पे आ, मतलब थर्टी थर्टी फोर फिफ्टी के नीचे कहीं मिले ना, thirty four thirty, thirty four hundred के आसपास कहीं मिले तो आप बाय ऑन डिप के strategy यूज करके चल सकते हैं और अपसाइड टारगेट थ्री फाइव फाइव जीरो का आपको देखने को मिलेगा। तो कल के लिए इसको रडार पे रख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों, वो है एसीसी। आज देखो इसमें गिरावट हुई बट कोई नहीं, हमने यहाँ पे बाई किया, ठीक है। इंटरडे में थोड़ा सा एसएल हिट किया बट दोस्तों हमने अगेन यहाँ पे बॉटम में बाई किया था और फिर यहाँ पे हमारा इंट्राडे में प्रॉफिट आ गया था, ठीक है। फिर देख सकते हैं अभी भी इसमें क्या है, आवरली पे भी इसने पैटर्न फॉर्म कर दिया है, थर्टी मिनट आवरली सारे टाइम फ्रेम पे और डेली पे ऑलरेडी है ही। तो अभी भी आपको बाय ऑन डिप करके इसको, मतलब अभी भी आप इसमें बाय ऑन डिप करके चल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों एक और स्टॉक है, बात करना चाहेंगे बर्जर पेंट के बारे में। और यहाँ पे देख सकते हैं बर्जर पेंट, इसमें क्या है, इसमें वीकली टाइम फ्रेम पे फॉर्म है एक पैटर्न, यहाँ पे दिखाना चाहेंगे आपको दोस्तों। Morning star according to this execution हो चुका है यहाँ पे देखो आप, और अभी रिट्रेसमेंट पे आ रहा है। मीन्स कि कल यदि 550 से 560 के बीच में आपको मिले तो आप इसमें बाय ऑन डिप की strategy यूज करके चल सकते हैं। अपसाइड इसमें दोस्तों 650 का टारगेट आपको दिखा सकता है और जो एसएल होगा इस कैंडल के लो का 528 का, ठीक है। दोस्तों देखो कल यदि मार्केट पॉजिटिव रहता है तो फिर बाई साइड के बहुत सारे आपके पास में स्टॉक है, और यदि मार्केट निगेटिव रहता है फिर भी आपके पास में बहुत सारे स्टॉक है। जैसे कि आपको बता देना चाहेंगे अभी भी आपका जैसे हमने ब्रिटानिया बताया या फेडरल बैंक का चार्ट देख सकते हैं या फिर आप एसबीआई देख सकते हैं, इन सब स्टॉक में क्या है सेलिंग पैटर्न आप सेल भी करके चल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो मार्केट डायरेक्शन जैसा रहेगा वैसा आपको काम करना है। दोस्तों जो भी आप लोग यहाँ पे यूट्यूब पे हैं वो क्या करेंगे, मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि लाइव मार्केट अपडेट आपको बताते हैं यहाँ पे Binita Bharti Chart Analysis नाम से ये मेरा पब्लिक टेलीग्राम चैनल है। आप देख सकते हैं हमने आज आईआरसीटीसी दिया था और आईआरसीटीसी में हमने इंट्राडे भी ट्रेड करवाया था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लाइव मार्केट अपडेट देखने को मिलता है। एसीसी देख सकते हैं, डिवीज लैब, आईआरसीटीसी, नौकरी वीकली, यहाँ पे दोस्तों देखो ब्रिटानिया थर्टी मिनट में हमने दिया था, ठीक है। बाटा इंडिया है, Nifty Resistance Support हमने दोस्तों यहाँ पे आपको अपडेट कर दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे होल्ड आपको मैसेज आता है। आईआरसीटीसी में देख सकते हैं प्रॉफिट भी है स्टूडेंट का दो हजार रुपए का। यहाँ देखिए टेन थाउजेंड का प्रॉफिट है Bank Nifty में, दोस्तों यहाँ पे Bank Nifty में, फिन Nifty में, बाटा थर्टी मिनट जैसे पैटर्न फॉर्म किया हमने इसका भी फोटो क्लिक करके भेजा था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पे चार्ट अपडेट मिलते रहता है, तो आप इसको चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में दोस्तों आप लोग चाहे तो एक और मेरा चैनल है लर्निंग लाइव मार्केट, उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ देखिए नौकरी का प्रॉफिट फोर्टी फोर हंड्रेड का आपको बहुत मिला, देखिए यहाँ पे नौकरी का, ठीक है।
दोस्तों यहाँ देखो नौकरी का, यहाँ देख सकते हैं हमने यहाँ पे बाई करवाया था, ये देखो आप, हमने यहाँ पे ये हमारा लर्निंग लाइव मार्केट चैनल है, इस पे हमने बाई करवाया था। आप चाहे तो इस चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसको ज्वाइन करने का आपका क्या है दोस्तों जो तरीका है उसमें आप फोर डबल नाइन का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, या फिर आप चाहे तो डीमेट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं एंजल ब्रोकिंग या आप एल आई ब्लू में किसी में भी। आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे नौकरी पैटर्न फॉर्म हुआ, हमने यहाँ पे बाई का मैसेज किया था और हमें टारगेट भी दिया था। इसने आज थ्री फोर नाइन जीरो का हाई लगाया, हमारा टारगेट नाइन थ्री का लगाया था, ठीक है, टारगेट दे दिया था। तो ये चीज होता है, यहाँ पे अपडेट आपको देखने को मिलता है, तो आप लोग चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा यदि आप लोग चाहते हैं Technical Analysis सीखना, देन आप चाहे तो मेरा ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। आपको ऑनलाइन क्लास में डिटेल में समझा जाता है टेक्निकल, जिसके हेल्प से आप खुद से ट्रेड कर सकते हैं। तो जो नेक्स्ट बैच स्टार्ट होने वाली है वो दोस्तों मार्च में होगी, और इसमें जो फी है वो इंक्रीज हो गई है, नाइन थाउजेंड नाइन नाइन्टी नाइन आपका फी है। इसमें वन टाइम पेमेंट है, life time live market support है, मीन्स कि आपको लाइव मार्केट में सीखने का मौका मिलेगा, ठीक है। और आशा करते हैं आज के वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला हो, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं नया वीडियो के साथ, धन्यवाद।